हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज हम यहाँ पर किस लिए आए हैं? तो दोस्तों, बहुत सारे बच्चों का सवाल होता है कि स्टडी कैसे करें, पढ़ाई कैसे करें, पढ़ने का मन नहीं करता, क्या करें? तो दोस्तों, आज मैं आपको ऐसे 10 tips बताऊंगा, ट्रिक्स बताऊंगा, जिससे आप अच्छे से पढ़ पाओगे, ठीक है? तो देखिए, first of all welcome to my channel, okay, S learning, ठीक है। अब देखिए, how to study effectively. दोस्तों, पढ़ाई कैसे करें, बेसिकली class 10th और 11th के बच्चों के लिए बता रहा हूँ मैं। How to study, पढ़ने का मन नहीं करता, क्यों नहीं करता मैं अभी आपको बताता हूँ, कैसे करें वो भी बताता हूँ। अब देखिए, पहले तो आपका पहला point, study in short chunks. मतलब क्या, आप अभी डिसाइड करते हो, चलिए अब मैं 2 घंटा पढ़ूंगा, 3 घंटा पढ़ूंगा, 5 घंटे पढ़ूंगा, 7 घंटे पढ़ूंगा, इतना ऐसा डिसाइड मत करो। ऐसा एक टाइम डिसाइड करो टोटल, मतलब एक दिन में मैं बेसिकली 7 घंटे तो पढ़ाई करूंगा ही करूंगा, ठीक है, ऐसे डिसाइड करिए, ठीक है। और छोटा-छोटा पढ़िए, मतलब छोटे-छोटे शॉर्ट चंक्स का मतलब क्या है, मतलब अभी आप, अभी मान लीजिए अभी सुबह उठे आप, मान लीजिए सुबह 8 बजे उठते हो, फिर आप सुबह 2 घंटा पढ़ोगे, श-, दोपहर को 1 घंटा पढ़ोगे और शाम को 4 घंटा पढ़ोगे, या फिर आपके हिसाब से डिसाइड करें। ऐसा छोटे-छोटे पॉइंट्स में डिवाइड करके आप ऐसे टाइम टेबल बनाइए, ठीक है। अब आप लगातार बैठने जाओगे तो आपका इतना बड़ा कंसंट्रेशन नहीं हो पाएगा, ठीक है। Short study sessions help the synapses in your brain process information much better than lots of information in long sessions, ठीक है। मतलब आप जितना कम टाइम पढ़ोगे, छोटा-छोटा ब्रेक लेके आप पढ़ोगे, तो उससे आपके ब्रेन को जो इन्फॉर्मेशन है उसको स्टोर करने में ज़्यादा मदद मिलती है। आप एक साथ 4-5 घंटे बैठोगे तो टाइम ज़्यादा जाएगा और आपके दिमाग में इतना कुछ ज़्यादा याद भी नहीं रहेगा। इसलिए छोटे-छोटे सेशंस करिए, 1 घंटा, 2 घंटा, फिर 2 घंटा, फिर 2 घंटा, ऐसा ऐसा करके आप शॉर्ट शॉर्ट में पढ़िए, ठीक है। Try setting aside 30 minutes before और after work to dedicate to your study, ठीक है। मतलब क्या है, अभी मान लीजिए आप 2 घंटा बैठे, फिर मिनिमम 30 मिनट्स आप थोड़ा रेस्ट कीजिए। रेस्ट का मतलब ऐसा नहीं खेलने जाओ, मोबाइल में गेम खेलो, ये सब नहीं। थोड़ा जो भी आपने पढ़ा उसको माइंड को फ्रेश करिए, 5-10 मिनट थोड़ा बैठिए, माइंड फ्रेश रखिए और रिवाइज कीजिए कि हाँ मैंने अभी इन 2 घंटों में क्या पढ़ा, कौन से टॉपिक्स पढ़े, कौन से कंसेप्ट्स पढ़े, ठीक है। और मेन बात जो है नाइटर्स, रात को पढ़ाई करना बंद कीजिए दोस्तों। मतलब रात को जो इतना इफेक्टिवली, मेरे को तो नहीं लगता कि इतना इफेक्टिवली आप पढ़ पाओगे, ठीक है। Start planning and reading early in the study period and make a study schedule, ठीक है। मतलब आप सुबह जल्दी उठकर पढ़िए। मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि सुबह जल्दी उठकर अभी अर्ली मॉर्निंग अगर आप उठकर पढ़ोगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से याद रहेगा, ठीक है? आया समझ में? तो मैं चाहता हूँ कि आप सुबह जल्दी उठकर पढ़ाई कीजिए, ठीक है? रात को मत पढ़िए, ओके? नाइट स्टडी इतनी इफेक्टिव नहीं है, ठीक है? Early morning study is very effective, ठीक है? फिर भी अभी आप में से किसी बच्चों को अगर नाइट स्टडी पसंद है तो ठीक है, लेकिन आप ट्राई कीजिए कि सुबह पढ़ें, ठीक है? ओके, देखिए गेट इन द जोन. अब देखिए create the ideal study phase, इसका मतलब क्या है? स्पेस। अब आप ऐसा मत कीजिए कि आज मैं यहाँ हूँ, कल मैं दूसरा जगह जाऊँगा, दूसरे जगह जाकर पढ़ाई करूँगा, मतलब एक स्पेसिफिक स्पेस प्रोवाइड कीजिए पढ़ाई के लिए, ठीक है? अब आपका मान लीजिए इतना बड़ा घर है, ठीक है, यहाँ पर आपकी रूम है, यहाँ पर आप बैठे हो, तो यहाँ पर एक टेबल है, तो ये स्पेसिफिक रूम सिर्फ आपकी स्टडी के लिए कीजिए, तैयार कीजिए, ठीक है? सारे बुक्स को एक जगह पर, सारे जो आइटम्स है, सारे जो ऑब्जेक्ट्स है जो आपको ज़रूरी है, ठीक है, पेन, पेंसिल, बुक्स, वो सारी चीज़ों को एक जगह रखिए और आपको जब भी ज़रूरत पड़े तो उस टाइम पे, स्पेसिफिक टाइम पे फटाक से आप वो जो चीज़ आपको चाहिए वो आराम से ले सके। ऐसा नहीं कि एक बुक यहाँ पर, ठीक है, एक बुक यहाँ पर, एक बुक गई कहीं और दूसरे रूम में, पता नहीं मम्मी पापा दूसरे भाई बहन के रूम में चली गई, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। इफेक्टिवली अपने रूम में स्पेसिफिकली रखिए, ठीक है। तो ये आपको बातें ध्यान रखनी है, ठीक है। ओके, होप कि आपको समझ आ रहा है। लिमिट डिस्ट्रैक्शंस, अब इसका मतलब क्या है? If you must listen to music, choose a melodic music without lyrics and of course leave your phone alone and stay off social media. तो दोस्तों अगर आपको इफेक्टिवली स्टडी करना है तो पहली बात जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो है सोशल मीडिया। सोशल मीडिया से दूर रहिए दोस्तों। मोबाइल फ़ोन, टैबलेट, ये सारी चीज़ों से थोड़े दिनों के लिए दूर रहिए, स्पेशली class 10 के बच्चों के लिए, ठीक है। अभी उनके बोर्ड्स आने वाले हैं, ये मत समझिए कि अभी, अ, अभी के class 10 के बच्चों की तो एग्ज़ाम कैंसिल हो गई, हमारी भी हो जाएगी, ऐसा नहीं, ऐसा समझिए मत। ज़रूरी नहीं है अगले साल भी कोरोना आए, ऐसे तो भाई हो गया फिर। ऐसे वो हर साल बोर्ड्स कैंसिल नहीं करेंगे दोस्तों, हर साल नहीं करेंगे, कुछ ना कुछ दिमाग लगाकर वो एग्ज़ाम्स कंडक्ट करेंगे ही गवर्नमेंट, ठीक है। तो पहले तो आप मोबाइल फ़ोन, टैबलेट से दूर रहिए, सोशल मीडिया से दूर रहिए, ठीक है, ये आप ध्यान रखिए। और थोड़ा मस्ती करना भी ज़रूरत है, लिसन टू म्यूज़िक, गाना सुनिए, मूवीज़ देखिए, ठीक है, थोड़ा टाइम पास तो ज़रूरी है, माइंड फ्रेश होना चाहिए, ठीक है। तो ये बात भी ध्यान रखिए कि पहली बात सोशल मीडिया से दूर रहिए, ठीक है। Next is sleep well and exercise, okay. नींद अच्छी मिलनी चाहिए, ठीक है? You observe information better when you are alert well fed and rested ठीक है? अगर आपका माइंड फ्रेश है, आप अच्छे से सो पाते हो तो आपका माइंड जो है वह आराम से एक्सरसाइज क्या होता है, आपका माइंड फ्रेश रहता है तो आप जो है नई चीज़ें पढ़ने में ज़्यादा इंश्योर होते हो। बहुत उत्सुकता बढ़ जाती है अपने अंग में, ठीक है? तो अपना ब्रेन फ्रेश होता है, ठीक है? तो ये थर्टी मिनट्स तक थोड़ा पूरा जितनी भी आपको नींद की ज़रूरत है, पूरा अच्छे से स्लीप वेल, ठीक है? अच्छे से सोइए, ठीक है? आया समझ में? तो सोना भी ज़्यादा ज़रूरी है। राइट फ्लैश कार्ड्स, अब ये क्या है, फ्लैश कार्ड्स क्या है वो मैं अभी आपको बताता हूँ। देखिए अभी कभी कभी आपको आप नोट्स लिखते हो किसी भी चैप्टर्स का, ठीक है, नोट्स लिखते हो, है ना, तो आप क्या कीजिए, एक फ्लैश कार्ड बनाइए, ऐसा फ्लैश कार्ड आता है, उस उसके ऊपर आप जो है स्पेसिफिक नोट लिखिए कि हाँ ये ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ऐसा सारे सब्जेक्ट के लिए ये क्लास टेंथ और इलेवेंथ के बच्चों के लिए दोनों के लिए बहुत इफेक्टिव है, ठीक है। फ्लैश कार्ड्स बनाइए, उस पर नोट्स लिखिए और वो फ्लैश कार्ड्स रखिए, ठीक है। तो ऐसे करने पर क्या होगा, वो फ्लैश कार्ड जो है पहले से बहुत छोटे होते हैं, तो आप पाउच में लेके जाओ, स्कूल में पढ़ते हो, ऑनलाइन स्टडी होती है अभी फ़िलहाल तो, तो आपको फ्लैश कार्ड से बहुत ज़्यादा मदद मिलती है, ठीक है। Your brain stores information better you have written, एक minute, okay, your brain stores information better you have written something down after you have read and heard it, ठीक है। तो मतलब क्या है, आपका ब्रेन जो है वो इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है, है ना, लेकिन आप जो लिखते हो, आप जितना ज़्यादा लिखोगे, प्रैक्टिस करोगे, उतना अपने आपके ब्रेन में ज़्यादा आएगा, ठीक है। तो उसको लिखते रहिए, प्रैक्टिस कीजिए। फ्लैश कार्ड्स में लिखोगे तो एक बार आपका रिवीजन हो जाएगा, फिर आप रोज़ उसे रीड करोगे तो दो बार तीन बार ऐसा रीड करते वक्त आपके जो माइंड में वो पूरा फिक्स हो जाएगा, कभी निकलेगा नहीं वो माइंड से, ठीक है। तो इसकी वजह से फ्लैश कार्ड्स जो है बहुत इंपॉर्टेंट माने जाते हैं, ठीक है। तो ये चार स्टेप फॉलो कीजिए, जो भी मैं आपको दस स्टेप टोटल बताने वाला हूँ, इफेक्टिव स्टेप्स है, आप अगर फॉलो करेंगे तो हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ मैं बोल सकता हूँ कि आप सक्सेसफुल हो जाओगे, ठीक है। Hundred percent guarantee you will be successful, आप अपने परसेंटेज तक पहुंच पाओगे, ये मैं लिख के देता हूँ, ठीक है। आया समझ में? तो यहाँ पर जो है थोड़ा सा कट हो गया ये, ठीक है, तो ये छोड़ दीजिए, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। आगे देखते हैं। अब नेक्स्ट जो है कनेक्ट द डॉट्स, इसका मतलब क्या है, लर्निंग टू मेक कनेक्शंस। अभी अभी मैं क्लास टेंथ की बात करता हूँ। क्लास टेंथ पहला चैप्टर क्या है, केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशंस है क्लास टेंथ का पहला चैप्टर, ठीक है, केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशन, ठीक है, ये है क्लास टेंथ का पहला चैप्टर। दूसरा चैप्टर एसिड्स बेसिस एंड सॉल्ट्स, यह है, आपको पता है, ठीक है। अब कनेक्शन, अब ये दो चैप्टर के बीच का कनेक्शन आपको जानना है, दोनों का एकदम स्पेसिफिक कनेक्शन है दोस्तों। केमिकल रिएक्शन में बहुत सारे केमिकल्स आते हैं, वो है एसिड्स बेसिस आते हैं ना, तो वो भी उसी से रिलेटेड है। तो दोनों, कोई भी दो चीज़ का रिलेशन जानना आप सीखिए, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आया समझ में? ठीक है, तो दो चीज़ का रिलेशन जानिए, ठीक है। Connection when you consume information pays dividends. While you study, think of the various ways that the information you are reading, watching or listening to is connected to one another. ठीक है, जब भी आप कुछ चीज़ पढ़ते हो या फिर कोई वीडियोस देखते हो आप, ठीक है, लिसन करते हो, सुनते हो, मतलब वो जो बो-, बोलते हैं ऑडियो, ऑडियो वीडियो जो भी आप करते हो, उस टाइम पे आप उसे रिलेट करने की कोशिश कीजिए कि हाँ ये जो कंसेप्ट है वो इससे रिलेटेड है, ठीक है, आ-, आया समझ में? तो आप रिलेट करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। Try to group related information on one flash cards, ठीक है। तो अब फ्लैश कार्ड्स का एक भी और एक उपयोग है, जैसे इस फ्लैश कार्ड्स पे जो भी आपने रिलेशन जाना उन दो टॉपिक्स के बीच का, वो इस फ्लैश कार्ड्स पे शॉर्ट में नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। ये भी बहुत इफेक्टिव होता है। आया समझ में? तो ये ध्यान रखिए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट जो है सेट गोल्स। आप एक गोल सेट कीजिए कि हाँ आज के दिन में मैं इतना पढ़ाई करूँगा, ठीक है, ठीक है, आज के दिन में मैं ये टॉपिक कितना भी हार्ड हो, कितना भी कुछ भी हो जाए, मैं ख़त्म करूँगा। Make a list of study goals, ठीक है, स्टडी गोल्स का लिस्ट बनाइए। आया समझ में? When you complete them, अभी आप अगर अभी मान लीजिए आपने गोल मा-, गोल, अ, ठान लिया कि आज मैं केमिस्ट्री का पहला चैप्टर पूरा ख़त्म करके ही सोऊंगा, और मान लीजिए आपने रात तक उसे ख़त्म कर दिया, तो आप मोटिवेट हो जाओगे, आपको लगेगा हाँ मेरे में भी वो ताकत है कि मैं भी कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये, ये आपको होना ज़रूरी है। It will help you feel in control and reduce any study stress, ठीक है। तो इसकी वजह से आपको ऐसा नहीं लगेगा कि नहीं मेरे से नहीं होता है, छी छी छी, ऐसा नहीं, छोड़ दो, फेंक दो, ऐसा नहीं। आया समझ में? टेस्ट योर सेल्फ। आप अभी ऐसा तो नहीं है आपने कर दिया, हो गया, मुझे आता है, बस कहानी खत्म, अब नहीं करना है मेरे को, ऐसा नहीं करना है। खुद को टेस्ट करो, मुझे सच में आता है या नहीं आता। तो आप डरिएगा मत, टेस्ट योर सेल्फ के लिए मैं आपके साथ हूँ, मैं आपके लिए टेस्ट सीरीज़ लाऊंगा, ठीक है। टेस्ट सीरीज़ है तो उस टेस्ट सीरीज़ में आप हमें ज्वाइन कीजिए, हम टेस्ट लेंगे, ठीक है। उसमें हम टेस्ट लेंगे आपके, और आपको जो पता चल जाएगा कि आपकी कैपेसिटी मेनली है क्या, ठीक है। इस टेस्ट सीरीज़ जो है जल्दी लॉन्च होने वाली है क्लास टेंथ और क्लास इलेवेंथ के लिए टेस्ट सीरीज़, ठीक है। हमारे इस चैनल पर ही ये टेस्ट सीरीज़ होने वाली है, ठीक है। मेंटी क्विज भी हम लॉन्च करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों आपका सपोर्ट चाहिए हमें बस, ठीक है। तो ये टेस्ट योर सेल्फ, ये पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं मैंने एक बार पढ़ लिया हो गया, अब नहीं, अब आता है मेरे को, छोड़ दिया मैंने, चल हो गया ख़त्म, ऐसा नहीं। टेस्ट करने का, सच में आता है कि नहीं है देखने का, ठीक है। और आपके भाई बहन हो तो उनसे भी हेल्प लीजिए, या फिर हम तो है ही, ठीक है।
There are some great templates that you can find online to help with the structure. ठीक है, अभी ऐसा तो नहीं है आपके टेक्स्ट बुक आपको खुद से थोड़ी पढ़ना है, आपको बहुत सारी हेल्प मिलती है ऑनलाइन में, ठीक है, ऑनलाइन में बहुत सारी हेल्प मिलती है, ठीक है। तो ऑनलाइन से भी आप ये स्ट्रक्चर, ये कैसा किसका स्ट्रक्चर है उसका पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन है, वो हम इस चैनल पर भी कवर करने वाले हैं, या फिर आप कुछ भी गूगल पर, यूट्यूब पर बहुत सारे ऐसे वीडियोस मिल जाते हैं आपको, तो वहाँ से भी आप अच्छे से ध्यान देकर स्टडी कीजिए, ठीक है। तो ये भी बहुत इफेक्टिव हो जाता है, ठीक है। Across a tricky, tricky in your readings, make a note to of it and remember to test yourself later for a challenge, ठीक है। तो आप जो भी लेसन आप आज पढ़ोगे उसका एक नोट बनाइए, ठीक है, और याद रखिए कि हाँ मुझे इस दिन इसी जो चैप्टर या जो कंसेप्ट आज मैंने पढ़ा उसका टेस्ट लूँगा मैं, ठीक है। तो ये आपको करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एम टू टीच इट। अब इसका मतलब क्या है दोस्तों, मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, ऐसा नहीं है कि आपने एक बार पढ़ लिया और हो गया, मतलब आप दूसरों को पढ़ाने की कोशिश कीजिए, खुद टीचर बनने की कोशिश कीजिए। जब आप खुद टीचर हो तब आप ग्रेट हो, ये मैं आपको बता देता हूँ। ओन टीचर, आप खुद एक टीचर बनिए, तभी ही आप जो है एक बेटर परसेंटेज ला पाओगे, क्योंकि एक टीचर को सारा नॉलेज होता है, ठीक है। अगर आप टीचर है तो आपको भी बहुत सारा नॉलेज है, ठीक है। तो आप खुद एक टीचर बनने की कोशिश कीजिए, ठीक है। आया समझ में? ओके, देखिए यहाँ पर पॉइंट लिखा हुआ है, test have shown that many who study material to teach to it to others, ठीक है। आप दूसरों को पढ़ाने की कोशिश कीजिए, अगर आप दूसरों को पढ़ा सकते हो देन यू आर ग्रेट. मैं बोलता हूँ ना, then you are great, hundred percent you are great. अगर आप में उतनी कैपेसिटी है कि आप दूसरों को पढ़ा पा रहे हो तो आपको कोई नहीं हरा सकता, ये मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी से बोल सकता हूँ, ठीक है। तो ये ध्यान रखिए, आप कोशिश कीजिए, पहले तो आप पढ़िए, क्योंकि आप पढ़ोगे तभी तो, ठीक है। हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोलता हूँ कि आप ग्रेट हो तभी, ठीक है। दूसरों को पढ़ाने की कोशिश कीजिए, okay. Read aloud and recall. अब ऐसा नहीं है एक बार मैंने पढ़ लिया छोड़ दिया, मुझे आता है हो गया, ऐसा नहीं। रोज़ उसे रिकॉल कीजिए, ठीक है। और आप जितना ज़्यादा मन में पढ़ते हो, जितना ज़्यादा मन में पढ़ते हो उतना ही ज़ोर से आप, अ, ज़ोर से पढ़िए, रीड अलाउड। या फिर आप अपने फैमिली मेम्बर्स तो है ही, फ्रेंड हो या मम्मी पापा भाई बहन जो भी हो, उनको सुनाइए। नहीं है तो भी चलेगा, फैमिली है ना, मम्मी पापा तो है, उनको सुनाइए, ठीक है। Read your flash cards, flash cards को रोज़ रीड करने का, ठीक है। फ्लैश कार्ड्स जो है रीड डेली, ठीक है, रीड डेली। रोज़ जितना ज़्यादा आप पढ़ोगे उतना ज़्यादा रिमेंबर होगा। और फ्लैश कार्ड जो है उसको पढ़ने में टाइम ही कितना लगता है, होते हैं इतनों से, ठीक है। रोज़ सुबह एक, दोपहर एक, रात एक, ठीक है। ऐसे कर आकर दिन में आपने पाँच मान लिए तो क्या पाँच मान लिए तो भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा कितना टाइम जाएगा, दस से पंद्रह मिनट, उससे ज़्यादा तो नहीं जाएगा। रीड करने में क्या हो रहा है आपको, कुछ नहीं। तो इस पंद्रह मिनट आप दिन में नहीं दे सकते इस फ्लैश कार्ड को, है ना? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिए, ठीक है? Handy trick is to close eyes and try to recall what they say to help further cement your main points and arguments. तो आप जो भी लेसन पढ़ते हो उनमें से मेन पॉइंट्स कौन कौन से हैं वो ध्यान रखिए। मैं तो आपको बताऊंगा कौन से कौन से मेन पॉइंट्स है, डरिएगा मत, लेकिन फिर भी अब मैं आपको सब कुछ बताऊंगा तो आप क्या करोगे? आपको कुछ नहीं आएगा, दूसरों पे डिपेंड नहीं रहने का, खुद करने का, ठीक है? कुछ कुछ बातें मैं आपको बताऊंगा, कुछ कुछ आपको खुद से करनी है, और नहीं आए तो आप पूछ लीजिए, मैं हूँ ही, ऐसा, ठीक है? तो आप जो है मेन पॉइंट्स को रिमेंबर कीजिए, मेन पॉइंट्स कौन से है वो उसको समझिए, ठीक है? अगर कुछ डाउट हो तो मुझे कमेंट कीजिए या फिर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर मैसेज कर सकते हैं आप, ठीक है? आया समझ में? लूज द स्क्रीन. अब, अब आज का जो ट्रेंड है मेनली ऑनलाइन स्टडी का ट्रेंड है, ठीक है? ऑफलाइन स्टडी तो मुमकिन नहीं है अभी फ़िलहाल, तो बिल्कुल भी ना के बराबर है। तो इस बार ऑनलाइन स्टडी तो हम कर, मतलब ऑफलाइन स्टडी नहीं कर सकते, ऑनलाइन स्टडी ही इफेक्टिव है आज के ज़माने में, ठीक है? तो एक साइकोलॉजी लेक्चरर है यूके, इंग्लैंड, इंग्लैंड का लेसेस्टर, ठीक है? उसने ऐसा, अ, टेस्ट किया है और उसने ऐसा कहा है कि आप जो पढ़ते हो वो ज़्यादा रिमेंबर होता है बुक में से। मतलब आप अभी ऑनलाइन स्टडी का ट्रेंड है तो आप जो भी इस स्क्रीन पे देख रहे हो, अभी मैं जो भी आपको बता रहा हूँ ये स्क्रीन पर आप देख रहे हो, यहाँ पर ये सारी चीज़ें वो आप देख रहे हो और रीड भी कर रहे होंगे, ठीक है, कोई कोई, तो ये ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, ऐसा इसने कहा है। इसीलिए नोट्स का कंसेप्ट लाया गया, इसीलिए नोट्स बनाने के लिए कहा गया था, ठीक है। अर्लियर ज़माने में भी ऐसे होते थे, ठीक है। अभी फ़िलहाल तो ऑनलाइन का ही ट्रेंड है। पहले भी हम जब भी ये कोरोना नहीं था तभी भी हम ऑनलाइन थोड़ा बहुत देखते थे यूट्यूब पे वीडियोस, है ना। कभी-कभी हमें ऑफलाइन लेक्चर्स में कुछ थोड़ा डाउट होता था, ठीक है, तो हम टीचर से पूछ लेते थे। कभी-कभी आप घर पे जाके भूल गए टीचर ने क्या पढ़ाया, अरे यार सब दिमाग से निकल गया। तो फिर हम क्या करते थे, जो है यूट्यूब पे जाके सर्च करते थे, वो पढ़ाते थे, तो अब इफेक्टिव होता था। तो ऑनलाइन स्टडी तभी भी चालू ही थी, बट, अ, डिफरेंस ये है कि अभी पूरी की पूरी ऑनलाइन स्टडी है, तभी थोड़ी थी, ठीक है। तो अभी पूरी की पूरी ऑनलाइन स्टडी होने के हो, हो रही है, इसीलिए मैंने ये पॉइंट ऐड किया है कि आप नोट्स बनाइए, ठीक है। मतलब मैं आपको नोट्स प्रोवाइड करूंगा ऑनलाइन, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप ऑफलाइन नोट्स बनाएं, खुद से बनाएं, ऑनलाइन नहीं, क्योंकि आपके आइज़ को रेस्ट की ज़रूरत है, ठीक है। क्योंकि अभी आप टेंथ इलेवेंथ में हो, आगे आपका करियर बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि आप अपने खुद के नोट्स बनाइए, ओन नोट्स, ठीक है, खुद के नोट्स बनाइए, दूसरों पे मैं आपको नोट्स प्रोवाइड करूँगा, बट चाहे तो आप वही कॉपी कर लीजिए, बट मैं नहीं चाहता कि आप कॉपी कीजिए, आप समझ के खुद से लिखिए, ठीक है। मैं बस एक आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए आपको ये नोट्स प्रोवाइड करने वाला हूँ, ठीक है। तो ये ध्यान रखिए प्लीज़, ठीक है। आपके जो आँख है उसको रेस्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। तो ये जो टेन पॉइंट्स है जो आपको रिमेंबर करने हैं, अगर आपने ये टेन पॉइंट्स परफेक्टली परफेक्टली, एकदम परफेक्टली अगर रोज फॉलो किए तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ कि आप हो great, you are great, successful. आप अपने एम की तरफ आसानी से बढ़ सकते हो। यू मतलब आपने अपना एम कंप्लीट कर लिया समझ लीजिए, बस ईमानदारी से इसे फॉलो कीजिए, बस यही आपको एक चीज़ करनी है, ठीक है। तो होप कि आपको ये पूरा जो पॉइंट्स है वो समझ आ गया होगा, ठीक है। अब आप अच्छी तरीके से पढ़ाई करेंगे ऐसा मेरा विश्वास है, ठीक है। तो आप देखिए, तो रेडी टू हिट बुक्स, ठीक है, बुक्स को हिट करेंगे अभी, छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ मैं कोट लेके आया हूँ आपके लिए, education is the most powerful weapon for changing world, ठीक है। अगर हमें वर्ल्ड को चेंज करना है तो ऐसे ही नहीं होएगा, हम पैदा हुए वर्ल्ड को चेंज करने के लिए, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं होने वाला। आपको अगर किसी की जानकारी है, एजुकेशन है, तो ही आप पूरे वर्ल्ड को हिला सकते हो। ये याद रखिए, पूरे वर्ल्ड को, विश्व को, पूरा वर्ल्ड आपके मुट्ठी में होगा because of only one word, education, ठीक है। तो आपको ये बात समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। Education is the most powerful weapon for changing world, okay. तो होपफुली आप जो है अभी एकदम ईमानदारी से और अच्छी तरीके से पढ़ाई करेंगे, मेरा पूरा विश्वास कहता है, ठीक है। अब आप मुझे टाइम टेबल के बारे में पूछोगे तो दोस्तों मैं आपको पहले भी कह चुका हूँ स्टार्टिंग में कि मैं आपको कोई स्पेसिफिक टाइम टेबल देने वाला नहीं हूँ। बस आपको एक ही चीज़ करनी है कि आपको एक स्पेसिफिक टाइम, टाइम लेना है कि हाँ मैं इतने घंटे पढ़ूंगा। जैसे अब दिन में आप टेंथ में हो तो सेवन टू एट आवर्स आपको पढ़ना ही है, ठीक है। तो दिन में कब पढ़ना है वो आपके ऊपर है। आप ऐसा करोगे सुबह मैं आठ से नौ पढ़ूंगा, फिर दस से बारह पढ़ूंगा, दस से बारह पढ़ूंगा, फिर शाम को पाँच से छः, ऐसा नहीं करना है, ऐसा नहीं करना है। जब भी आपको टाइम मिले आप पढ़िए, पर ये एक ध्यान रखिए कि सेवन टू एट आवर्स जो है वो कंप्लीट होने चाहिए, ये आपको बस ध्यान रखना है, ठीक है। वो बाकी आप दिन में कभी भी पढ़िए, लेकिन ये कंप्लीट होना चाहिए, बस ये आपका एम होना चाहिए। तो यही आपका एक टाइम टेबल होना चाहिए। आप अगर स्पेसिफिक ऐसा टाइम टेबल बोलोगे मैं हाँ सुबह आठ से नौ पढ़ूंगा, फिर दस से बारह लूँगा, फिर शाम को पाँच से सात या छः कुछ तो लूँगा, तो आप ये कभी फॉलो नहीं कर पाओगे, ये मेरी गारंटी है। बहुत कम बच्चे फॉलो कर पाएंगे, नाइन्टी परसेंट जो है वो नहीं कर पाएंगे, मैं लिख के देता हूँ, गारंटी है, ठीक है। तो आप बस इतना देखिए कि सेवन टू एट आवर्स पढ़ना है, सेवन टू एट आवर्स पढ़ना है, कब पढ़ना है आपके ऊपर है, dependent on you, it's fully dependent on you, ठीक है। तो ये ध्यान रखिए, ओके। होपफुली आपको पूरा समझ आ गया होगा। So thank you for watching this video. और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। और अब class 10th के जो सीरीज़ है वो भी छः जून से चालू होने वाली है। तो class 10th का जो टाइम टेबल है वो मैं आपसे कल शेयर कर दूंगा, ठीक है। कल जो है class 10 का टाइम टेबल अपलोड हो जाएगा, तो और क्लास इलेवेंथ की जो है वो तो चालू ही है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए bye, take care, stay safe, okay, bye.